इससे पहले की वीडियो में मैं आपको फिप्रोनिल दस्मिलो 3% वार दस्मिलो 6% ग्रेनूलर तथा फिप्रोनिल 5% यसी के बारे में बता चुका हूँ आज की इस वीडियो में मैं आपको फिप्रोनिल 80% डबलो जी के बारे में बताऊंगा मैं हूँ आपके साथ संजीव संकर्तिवारी, स्वागत है आप सभी खा आपके अपने चैनल क्रियेटिव सैस में फिप्रोनिल अस्सी प्रश्चत गुलंसील डानेदार के रूप में पाया जाने वाला कितना सक है जो अपना संबंद फिनाईल पायरा जोल वर्ग से रखता है ये कीटों को संपर्क वा अंतर ग्रहर से मालने के साथ साथ पोधों को विकास में भी काफी जाता मददगार होता है इसका प्रयोग अंगूर, धान, पत्ता गोभी, प्याज के फसल में तनाचेदक, पत्ती मोड़क, चूरदा वा डीबियम, डाइमंड, बलेक, मौध को नियंतरत करने के लिए किया जाता है बात करें अगर इसके प्रयोग के मात्रा की तो धान वा अंगूर के खेप में 25 ग्राम प्रती एकर, प्याज के खेप में 30 ग्राम प्रती एकर और पत्ता गोभी में 40 ग्राम प्रती एकर के हिसाब से प्रयोग किया जाता है सबी फसलों में पानी की मात्रा डेर सो से दो सो लीटर प्रियोग करनी चाहिए बात करें अगर इसके टॉक्सिसिटी लेबल की तो ये एलो लेबल की दवा है वहीं इसका बेटिंग पीरियड धान के लिए 19 दिन, अंगूर के लिए 10 दिन, प्याज और पत्ता गोवी के लिए 15 दिलका होता है अब बात करते हैं इसके मार्केटिंग नाम और निर्माता कमपनियों की तो अडामा से अगाडी सुपर, पारिजास से अहेड, बायर से जंप, घाड़ा से क्वार्टज, भारत इंसक्रिस साइड से हूटर, स्टार केमिकल्स से फिपो गोल्ड, पारस से जुम्बो, धानुका से डिफेंड नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगा, हो सकता है इन सभी नामों के अत्विक्ट आपको कुछ नाम मार्केट में देखने के लिए और मिल जाएं, आज की इसी जानकारी के साथ मैं चाहूँगा आपसे इजाजत, मिलता हूँ आपक अगली वीडियो में और जानकारी के साथ तब तक के लिए जय हिंद राम राम